और चोटे जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपने धाई किलो के हाथ से बेल आइकन को क्लिक कर दो ताकि सबसे पहले सबसे पहले आपको मिल सके हमारी वीडियो ओनलाइन स्ट्रीमिंग चैनल नेट्फिक्स और अमेजन प्रायम जैसे चैनलों को आने से एक तो फैदा हुआ कि इसमें सेंसर बोट की बिना रुकावट से हम लोग एरोटिक जैसे कॉंटेंट को असानी से देख सकते हैं जिसके वज़ा से एरोटिक जैसे वेब सीरीज और फिल्म भी अब हमारे बीच एकदम खूल कर आ रहे हैं और इससे चोटे मोटे डारेक्टर और चोटे मोटे एक्टर्स के लिए भी बहुत ज़्यादा ही फैदा हुआ तो ऐसे मैं आज मैं बात करूंगा हिंदी की टॉप टेन इरोटिक वेब सीरीज के वारे में तो बिना किसी देरी के चलिए सुरू करते हैं दसवे नम्मर पर हैं ट्रिपल एक्स अनसेंसर्ड ये सीरीज को आप अल्ट वालाजी और जीयो सिनमा पर देख सकते हैं इसमें टिवी सेरियल फेम रित्विक धंजवानी, सांतनू महसवरी और अंकीत गेरा लीड रोल में हैं ये स्रीज पांच एपिसोड की है ये स्रीज सेप्टेमबर 2018 में रिलीज किया गया था लब, लस्ट, सेक्स और निउडिटी से भरपूर है ये स्रीज इसकी स्टोरी की बात करें, तो इसकी स्टोरी आप साइड में रखकर ही इस स्रीज को देखिएगा क्योंकि इसमें बस सेक्स पर ही फोकस किया गया है पांच एपिसोड की ये स्रीज में पांच कहानियों को दिखाया गया है इस सीरीज में रित्विक के करेक्टर जो की एक्टर रहते हैं और वो सूट से वापस आ रहे होते हैं फिर उसे रास्ते में एक लर्की से मुलाकात होती है जिसके गारी खराब हो जाती है फिर उसके बाद क्या होता है ये सब आप सीरीज में देख सकते हैं इस सीरीज के सेक्स कॉंटेंट को अच्छे से दिखाया गया है, जिसको आप अच्छे से इंज्वाइ कर सकते हैं, एकता कपूर के प्रोडक्शन में बनी, आप इस सीरीज को अल्ट वालाजी पर देख सकते हैं, ठीक इसके बाद है माया, फिल्म डारेक्टर विक्रम भट ने खुद का ओनलाइन स्ट्रिमिंग चैनल लॉंच किया, और उस पर रिलीज किये माया, इस सीरीज के लीड रोल में है समा सिकंदर, ये एक एडल्ट लब स्टोरी है, जिसको विक्रम भट ने डारेक्ट किया है, और ये विक्रम भट की कोई पहली वेब सीरीज था, जिसको उन्होंने डारेक्ट किया था, इस सीरीज को बहुत ही बोल्ट बनाया गया है, इस सीरीज के लीड एक्टरेस समा सिकंदर, एक हाउस वाइब के करेक्टर में है, जो की सैक्स की एडिक्ट वैती है, इस सीरीज में निया सर्मा लीड रोल में है, इसके दो सीजन आ चुके हैं, आप इसको बिक्रम भट के ओनलाइन स्ट्रिमिंग चैनल पर देख सकते हैं, इस सीरीज की कहानी आलिया यानि निया सर्मा के इर्द गूमती है, बिजनेस टैकून रनवीर की वाइब का रेप और मडर हो जाता है, फिर उसकी इन्वेस्टिगेशन होता है, फिर रनवीर और आलिया जो की मोडल रहती है, उसका अफैर सब के सामने आ जाता है, वहीं पर दूसरे सीजन की स्टोरी अलग है, और वो भी मडर मिस्ट्री पर बेच्ट है, लव सेक्स और थ्रिलर से भरपूर इस सीरीज के टोटल 11 एपिसोड है, इस सीरीज में टिया बाजपई, नमित खन्ना और निया सर्मा लीड रोल में है, जो की सारे टीवी सीरियल एक्टर रह चुके हैं, तो लव रोमेंस और सेक्स से भरपूर इस सीरीज को भी आप इंजोय कर सकते हैं, ठेक इसके बाद हैं, लस्ट स्टोरीज, इस सीरीज को चार डिरेक्टर ने मिलकर बनाया है, और चारो डिरेक्टर ने अलग अलग स्टोरी को डिरेक्ट किया है, जैसा इस सीरीज का नाम है, वैसा ही ठीक इसका कहानी भी है, इस सीरीज को अनुडा कस्यप जोया अक्तर करन जोहर और दिवाकर बनर जी ने डारेक्ट किया है आप इस सीरीज को नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं ठीक इसके बाद पांचवे नमबर पर हैं आश्चर चिकित इस स्रीज को भी आप Netflix पर देख सकते हैं आश्चर चिकित की रेटिंग Netflix पर 16 पलस रखा गया है इस स्रीज को आप soft porn भी बोल सकते हैं इस स्रीज की कहानी एक prostitute पर based है जिसको फिल्म स्टार करन कुमार एक रात के लिए हायर करता है लेकिन वो उसे अपनी girlfriend को परोस देता है ठीक वहीं पर फिल्म स्टार के driver को भी उससे प्यार हो जाता है और फिर स्टोरी की turning point आ जाती है इस स्रीज का climax या फिर इस स्रीज की स्टोरी की turning point सांधार है इस फिल्म के lead role में है बिरिंका बोस जो की स्रीवन रागवन की फिल्म जोनी गदार में भी काम कर चुकी है और उसका काम इस स्रीज में बाकई में लाजवाब है इस फिल्म को माराथी फिल्म के डारेक्टर समीत काकर ने डारेक्ट किया है जो की इससे पहले दो माराथी फिल्म डारेक्ट कर चुके है के वाद 4 नमर पर है गंधि बाद div start के वारे में आप अच्छे से जानते ही होंगे इस र Ethiस अप अप अलडवालाजी पर देख सकते हैं श कर अच्छ जानने के लिए आप हमारे पिछले वीडियो को देख सकते हैं, उपर दिये गए आई बटन को क्लिक करके आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं, ठीक इसके बाद है देव डीडी, आप सभी ने बॉल्लीवट की आइकोनिक फिल्म देवदास तो देखा ही होगा, ठीक उ इस सीरीज को इरोटिक बनाने के लिए इसमें वो हर चीज डाला गया है, जिसे लोग पसंद करते हैं, इस सीरीज के टोटल 11 एपिसोड हैं, इस सीरीज के लीड रोल में है संजय सूरी, रोसनी और रूमा मॉला, इस सीरीज को आप एक्ता कपूर की अल्ट वाला जी पर दे इस सीरीज को आप अल्ट वाला जी पर देख सकते हैं, इस की कहानी रागनी नामके एक लरकी पर घूमती है, जब रागनी कॉलेज में जाती है, तो वो ऐसे जगा जाती है, जहां पर कोई नहीं जाता, फिर उसके पीछे एक बुरी साया आ जाती है, इस सीरीज के लीड रो इस सीरीज के बारे में आप अच्छे से जानने के लिए आप हमारे पिछले वीडियो देख सकते हैं, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूगा, या फिर आप उपर दिये गए आई बटन पर क्लिक करके आप हमारे वीडियो देख सकते हैं, इस वीडियो में खि झाल झाल